तो हम यह देखेंगे कि रेखाओं के बीच की न्यूनतम दूरी किस प्रकार ज्ञात करते हैं। रेखाओं x plus three upon minus four equal to y minus six upon three equal to z upon two और x plus two upon minus four is equal to y upon one equal to z minus seven upon one के बीच की न्यूनतम दूरी ज्ञात कीजिए। पहले हम दोनों रेखाओं के समीकरण को लिखेंगे। दी हुई रेखाएँ है, पहला है x plus three upon minus four is equal to y minus six upon three is equal to z upon two, समीकरण एक। और दूसरा है x plus two upon minus four equal to y upon one is equal to z minus seven upon one, समीकरण दो। तो जैसा कि समीकरण से आप यह ज्ञात कर सकते हैं कि यह रेखा किन बिंदुओं से होकर के जाती है और इसके दिक अनुपात क्या है। तो लिखेंगे कि रेखा एक बिंदु ऋण तीन छह और शून्य, ऋण तीन छह शून्य से होकर जाती है तथा इसके दिक अनुपात ऋण चार तीन दो है। तो इसलिए यहाँ से हम लिख सकते हैं A one is equal to minus three i cap plus six j cap plus zero into k cap और इसी तरीके से vector B one is equal to minus four i cap plus three j cap plus two k cap. पुनः रेखा दो बिंदु ऋण दो शून्य सात से होकर जाती है। तथा इसके दिक अनुपात ऋण चार एक एक है। इसलिए vector A two is equal to minus two i cap plus zero into j cap plus seven into k cap तथा वेक्टर बी टू ये आपको मिल जाएगा minus four i cap plus j cap plus k cap. तो जैसा कि आपको पता है कि न्यूनतम दूरी ज्ञात करने के लिए हमें Vector A two minus vector A one ज्ञात करना होता है। तो ये वेक्टर ए टू है और इसमें वेक्टर माइनस ए वन करना है। तो minus two i plus three j, तो ये वेक्टर आई के वेक्टर आई कैप, फिर minus six j cap plus seven k cap. इसी तरीके से B one cross B two, B one cross B two, ये आई कैप, जे कैप और के कैप। बी वन ये minus four three two, B two minus four one one. Solve करेंगे तो मिल जाएगा i cap four into three that is three minus two minus j cap minus four plus eight और plus k cap minus four plus twelve. इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा i cap minus four j cap plus eight k cap. यहाँ से यदि हम इसका मॉड कैलकुलेट करें, B one cross B two का mod, so this will be equal to square root over one का स्क्वायर वन, माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर। सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा रूट एटी वन, सॉल्व करने पर मिल जाएगा नाइन। सो अदिश त्रिक गुणनफल या फिर स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, इसको ऐसे स्क्वायर के ब्रैकेट में लिखते हैं, A two minus A one then B one B two, A dot B cross C ऐसा होता है। तो ये वाला जो पद है this is A two minus A one vector A dot B cross C, तो ये B one cross B two vector ये अपने कैलकुलेट कर रखा है। A one minus A two ये हमें मिला था, यहाँ से ये वाला आंसर देख सकते हैं, i cap minus six j cap plus seven k cap और B one cross B two ये वाला term, this is i cap minus four j cap plus eight k cap. Multiply करेंगे तो मिल जाएगा आई इंटू आई, इसका coefficient one minus six into minus twenty four, ये मिल जाएगा minus six into minus four minus minus plus twenty four, और सात और आठ को गुणा करेंगे तो मिल जाएगा छप्पन। ऐड करेंगे तो मिल जाएगा एटी वन। न्यूनतम दूरी का जो हमें सूत्र है ज्ञात है कि अभिष्ट न्यूनतम दूरी इज इक्वल टू ये होता है scalar triple product A two minus A one then B one B two upon mod of B one cross B two.
यहाँ से ये जो वैल्यू है इसमें पुट कर देंगे। अधिस्त्रिक गुणनफल का जो मान है हमें मिला है इक्यासी इक्यासी बटे B one cross B two का मॉड नौ। सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा नौ। तो यही दो रेखाओं के बीच की न्यूनतम दूरी है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित प्रश्नों में समतल के अभिलंब के दिक कोसाइन, दिक कोज्या और मूल बिंदु से दूरी ज्ञात कीजिए, जहां पर समतल का समीकरण दिया गया है two x plus three y minus z equal to five. तो पहले हम दिए गए समतल का समीकरण लिखेंगे। दिया गया समतल है two x plus three y minus z equal to five, माना कि ये समीकरण एक है। तो इस स्थिति में ये a x plus b y plus c z plus d इस फॉर्म पर है। इसको हमें अभिलंब रूप अर्थात L x plus m y plus N z equal to P इस रूप में बदलना है। तो उसके लिए हम समीकरण एक को स्क्वायर रूट ओवर एक्स का जो गुणांक है उसका वर्ग, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ और ऋण एक का वर्ग एक, सरल करने पर हमें मिल जाएगा वर्गमूल चौदह। तो समीकरण एक को वर्गमूल चौदह से भाग देने पर तो मिल जाएगा two x upon root fourteen, individual हम लिख रहे हैं उसको, three y upon root fourteen minus z upon root fourteen equal to five upon root fourteen. तो ये जो है मूल रूप से कुछ इस तरीके से बदल चुका है ये। तो ये जो समीकरण है ये L x plus M y plus N z equal to P अभिलंब रूप से तुलना करने पर L two by root fourteen, M three by root fourteen, N minus one upon root fourteen और P is equal to five by root fourteen. तो यहाँ से हम दिक कोज्या बता सकते हैं, एल एम एन इसकी दिक कोज्या है और मूल बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई, मूल बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई समतल पर, this is P equal to five by root fourteen.
और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित स्थितियों में मूल बिंदु से खींचे गए लंब पाद के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। तो उसमें पहला प्रश्न दिया गया है two x plus three y plus four z minus twelve equal to zero. ये समतल का समीकरण है और मूल बिंदु से खींचे गए लंब पाद के निर्देशांक ज्ञात करना है। तो पहले हम लिखेंगे कि दिया गया समतल है two x plus three y plus four z minus twelve equal to zero, माना कि समीकरण एक है। माना लंब पाद के निर्देशांक m ये x y z है। तो यहाँ से हम ओ एम रेखा का समीकरण लिख सकते हैं। ये x minus zero क्योंकि मूल बिंदु से खींचा जा रहा है, तो ओ एम का समीकरण होगा कि जो कि मूल बिंदु से होकर के खींचा जा रहा है। तो ये x minus zero upon x का जो कोफिशिएंट यहाँ पर है two, y minus zero upon three equal to z minus zero upon four, माना कि ये r के बराबर है और यही है O M equal to R, लंब की लंबाई। तो यहाँ से हम यह लिख सकते हैं कि समतल एक जो है, समतल एक अर्थात two x plus three y plus four z minus twelve equal to zero के अभिलंब के दिक अनुपात दो तीन चार है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं x equal to two r, y equal to three r और z equal to four r. तिर्यक गुणा करने पर हमें ये मिल गया। इस तरीके से m का जो निर्देशांक है यह हमें मिल रहा है टू are, three are और फोर are. तो ये जो बिंदु का निर्देशांक है समतल के समीकरण को भी संतुष्ट करेगा क्योंकि ये निर्देशांक समतल पर स्थित है। तो समीकरण एक से two into x plus three into y plus four into four r minus twelve is equal to zero मिल जाएगा four r plus nine r plus sixteen r is equal to twelve. आपको मिल जाएगा twenty nine r equal to twelve, that implies r equal to twelve upon twenty nine. तो इसलिए लंब पाद के निर्देशांक M two R three R four R is equal to, यहाँ पर आर के स्थान पर हम ये मान रख देंगे तो आपको मिल जाएगा चौबीस बटे उनतीस, छत्तीस बटे उनतीस और अड़तालीस बटे उनतीस है, और यही हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित प्रश्नों में ज्ञात कीजिए कि क्या दिए गए समतलों के युग्म समांतर हैं अथवा लंबवत हैं। उस स्थिति में जब ये ना तो समांतर है और ना ही लंबवत, तो उनके बीच का कोण ज्ञात कीजिए। पहला समीकरण युग्म दिया है seven x plus five y plus six z plus three equal to zero और three x minus y minus ten z plus four equal to zero. तो इस प्रश्न का हल कि दिए गए समतल युग्म हैं seven x plus five y plus six z plus three equal to zero, माना ये समीकरण एक है। दूसरा समीकरण है three x minus y minus ten z plus four equal to zero, समीकरण दो। यहां से हम a one a two plus b one b two plus c one c two का मान की गणना करेंगे। तो ए वन ये a two b one b two c one c two जो एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट्स हैं वो क्रमशः ए बी सी इस तरीके से हैं। तो ये सात और तीन पाँच और ऋण एक और छः और ऋण दस मिल जाएगा सात या इक्कीस और ऋण पाँच और ये साठ। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका मान हमें मिल रहा है ऋण चवालीस, जो कि शून्य के बराबर नहीं है। तो अतः हम यह कह सकते हैं कि समतल एक और दो लंबवत नहीं है। अगर इक्वल टू जीरो आता तब लंबवत होता। अब a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two. तो ये केस ऐसा है क्या, हम इसकी इसकी टेस्टिंग करते हैं। तो यहाँ पर a one upon a two जैसे सेवन बाई थ्री और b one upon b two five by minus one और यहाँ पर सिक्स बाई माइनस टेन। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये तीनों आपस में बराबर नहीं है। तो इसका मतलब ये समांतर होने का प्रतिबंध है।
तो यहाँ से इस स्थिति से सिद्ध हुआ कि यह लंबवत नहीं है और इस स्थिति से यह सिद्ध होता है कि दोनों समतल समांतर नहीं है। तो हम लिखेंगे अतः समतल एक और दो समांतर नहीं है, उनके बीच का कोण हमें ज्ञात करना है। तो उनके बीच का कोण थीटा अगर हो तो हम लिखते हैं cos theta equal to mod of a one a two plus b one b two plus c one c two whole upon square root over a one square plus b one square plus c one square into a two square plus b two square plus c two square. ये mod a one a two b one b two plus c one c two ये हमने कैलकुलेट किया, ये माइनस फोर्टी फोर, ये minus forty four upon square root of a square plus b a one square plus b one square plus c one square. तो यहाँ पर ए वन जो है ये सेवन, सेवन का स्क्वायर है फोर्टी नाइन प्लस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्स का square thirty six. Similarly a two का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर नाइन माइनस वन का स्क्वायर वन और टेन का स्क्वायर हंड्रेड। सो ये माइनस फोर्टी फोर अपॉन इसको ऐड करेंगे तो एक सौ दस मिलेगा और इसको भी ऐड करेंगे तो एक सौ दस मिलेगा। तो root one one zero root one one zero. So ये मान अगर कॉस थीटा हमने यहाँ पे मॉड लगाया हुआ है, अल्टीमेटली वैसे तो ये minus forty four upon one one zero मिलेगा। सॉल्व करने पर minus twenty two by fifty five और मॉड है तो धनात्मक मान हम यह लेकर के चलेंगे, या फिर आप यहाँ से लिख सकते हैं कि cos, cos theta equal to this है तो theta equal to cos inverse minus mod of minus twenty two by fifty five. और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था कि दो समतलों, दो समतलों के बीच का कोण ज्ञात करना है। इस अध्याय में हमने पढ़ा सरल रेखा को थ्री डायमेंशन में, जहां पर सबसे पहले आपने यह देखा कि सरल रेखा का समीकरण क्या होता है थ्री डायमेंशन में, जो कि a x plus b y plus c z plus d equal to zero, ये मानक रूप होता है। इसके बाद आपने देखा कि सरल रेखा के इस समीकरण को सममित रूप में किस प्रकार परिवर्तित करते हैं, सममित रूप से विषम सममित रूप में किस प्रकार रेखा का रूपांतरण करते हैं, दो रेखाओं के बीच की दूरी किस, किस प्रकार ज्ञात करते हैं, दो रेखाओं के बीच का कोण किस प्रकार ज्ञात करते हैं, एक समतल पर किसी बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई किस प्रकार ज्ञात करते हैं, और आपने यह भी देखा कि दो रेखाएं कब समतलीय होता है और कब विसमतलीय होता है। हमने यह भी देखा कि दो रेखाओं के बीच की न्यूनतम दूरी किस प्रकार ज्ञात करते हैं और दो रेखाओं के समतलीय होने का प्रतिबंध क्या होता है।
एक बिंदु से किसी समतल पर डाले गए लंब की लंबाई और लंब पाद के निर्देशांक किस प्रकार ज्ञात करते हैं, यह भी देखा हमने। और साथ में अंत में हमने देखा कि सरल रेखा का सदिश रूप क्या होता है और सरल रेखा यदि किसी सदिश के समांतर है तो उसका समीकरण किस प्रकार लिखते हैं। तो इस प्रकार पूर्ण रूप से हमने सरल रेखा का अध्ययन बड़े अच्छे तरीके से किया। तो इस प्रकार यह अध्याय समाप्त होता है।